Hello friends, welcome to cook with Shreeja. आज हम बनाएंगे बहुत ही आसानी से बनने वाले और खाने में एकदम टेस्टी palak ke pakode. चलिए तो फिर देखते हैं इसकी रेसिपी। यहाँ पे मैंने दो कटोरी पालक धो करके उसको मोटा मोटा कट करके लिया है। अब हम उसको एक बाउल में निकालते हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा कटोरी बेसन। अगर बेसन थोड़ा सा कम पड़ेगा तो बाद में हम इसमें ऐड कर सकते हैं। अब हम डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, पाव चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, स्वादानुसार नमक। अब हम डालेंगे पाव चम्मच अजवाइन। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है पकोड़े को। अब हम डालेंगे खाने का सोडा। बस हमें चार चुटकी ही सोडा डालना है, बहुत ज़्यादा सोडा नहीं डालना है। अगर बहुत सोडा हो गया तो वो पकोड़े एकदम ऑयली बनेंगे। अब हम इसको सब मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक बैटर बना लेंगे। यहाँ पे हमें पकोड़े का बैटर बहुत थिक रखना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। यहाँ पे शायद थोड़ा सा बेसन लगेगा तो मैं इसमें और थोड़ा दो चम्मच बेसन डाल के फिर एक बार इसको पानी डाल के बैटर बनाती हूँ। यहाँ पे बैटर बन गया है। अब हम इसको दस मिनट के लिए छोड़ देते हैं, फिर हम इसके पकोड़े बनाएंगे। यहाँ पे दस मिनट हो गए हैं। अब हम चेक करते हैं ऑयल गरम है कि नहीं। यहाँ पे ऑयल भी गरम हो गया है। अब हम एक एक करके पकोड़े ऑयल में फ्राई करेंगे। ध्यान रहे कि आप पकोड़े डालते वक्त बहुत आराम से डालें। यहाँ पे गैस का फ्लेम मैंने हाई रखा है। अब हम इसको चम्मच से चलाते हुए इसको तलेंगे। बीच बीच में हमें चम्मच से इसको हिलाना है ताकि ये चारों ओर से अच्छी तरह से तल जाए। ये देखिए पकोड़े एकदम तैयार है और कलर भी कितना अच्छा आया है।
वाह, एकदम पकोड़े हमारे अच्छे से बन गए हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये देखिए, ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं बने और अंदर से भी एकदम अच्छे से पक गए हैं। अगर ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत।